हेलो पढ़ाई करने वाले मित्रू लर्निंग प्लेटफोर्म विज्वाल आर्ट एंड़ी के टुटोरियल पर आपका स्वागत है दोस्तों चित्रकला और मूर्तिकला के एक हजार प्रश्णोतर की सिरीज का यह 31st पार्ट अगर आपने पहले के पार्ट नहीं देखें तो ज सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए तो आईए देखते हैं प्रिश्णों को कोशन नमर 551 551 से शुरू करेंगे मैं यहाँ पर तो प्रिश्ण है अर्बस्क क्या है तो अर्बस्क जो है वो एक टेकनीक है और वो है सल्तनत कालिन इमारतों में अलंकरन की सैयुक्त विधी तो आंसर हो जागा यहाँ पर तकनीक और कभी पूछा जाता है एक्जाम में कि अर्बस्क की तकनीक किस काल में यूज हुई तो यह सल्तनत कालिन याद रखी सल्तनत कालिन इमारतों में अलंकरन की यह तकनीक थी जिससे अर्बस्क कहा जाता था नेक्स्ट कोशन है 552 दा वुमेन इन दा ग्रीन ड्रेस चित्र के कलाकर कौन है काफी प्रसिद्ध चित्र है और इस चित्र को बनाने वाले प्रभावादी और यथार्दवादी शली में भी काम किया है कलाकर है मोनेट आंसर हो जाएगा ओप्शन ए प्रभावादी और यथार्दवादी शली में भी काम किया है, फ्रांस के कलाकार है, उनका काल पूछा जाए, तो 1840 से 1926 इनका काल था, 1926 तक इनका काल था, और उनके कई प्रसिद्ध चित्र हैं, जिसमें सूर्य उदय का प्रभाव तो काफी प्रसिद्ध हैं, सभी जानते होंगे, वाटर लिली सिरीर्ज इनकी काफी प्रसिद्ध रही, और लंदन पारलियामेंट की श्रंखला पर भी उनके काफी सारे चित्र बनाए हैं, नेक्स्ट कोशन है, 553 विक्रम समवत कब से शुरू हुआ, कई बार पूछा गया है एक्जाम में, हमें पता भी होना चाहिए, वैसे भी कि विक्रम समवत कब से माना जाता है, तो विक्रम समवत जो शुरू हुआ था, वो 58 BC से प्रारंभ हुआ था, 58 BC से शुर स्थित है, तो मैंने यहाँ पर आपको बता दू कि काफी सारी इंडियन गेलरीज हैं, कहां पर है कौन सी गेलरी, इस पर मैंने पूरी शंखला बनाई है वीडियो की, वह आप जरूर देखिएगा, उसका लिंक भी आपको मैं इस वीडियो में देदूंगी, आपके भी होते हैं कि गेलरीज कहां पर है, या फिर न्यू योर्क, जो यूनिस्को की जो लिस्ट है, उसमें कौन सी इमारत या कौन सा धरोहर स्थल है, शामिल किया गया, कब किया गया, इस पर भी मैंने वीडियो मना है, तो आर्टूडे गेलरी जो है, वो है नई दिल्ल में, आंसर हो जाएगा यहां पर, आप्शन ए, आर्टूडे गेलरी है, दिल्ली में, क्वेशन है, 555, 555, अश्रोक स्थम्ब की उचाई कितनी है, अलग लग तरीके से पूछा जाता है, क्वेशन बनते हैं काफीज में, तो अश्रोक स्थम्ब जो है, उसकी जो हाइट है, बहुत है, बहुत है, पचास फीट, आंसर है, ऑप्शन, सी, पचास फीट उसकी हाइट है, नेक्स्ट कोशन है, इंडियन प्रिंट गिल्ड में कितने कलाकार थे, तो इंडियन प्रिंट गिल्ड जो कलाकारों का समूह था, यह 1990 में शुरू हुआ था, पुछा जाए कब, 1990 में वरस में थे 12 सदस्य 1990 का यह समू है मैं आपको नाम बता देती हूँ फिर आगे कभी कोश्चन भी बनाऊंगी इस पर की कोण सा कलाकार इस ग्रुप में था कोण सा नहीं था आप चाहे तो पेन पेपर लेकर कलाकार उख नाम नोट कर ले कलाकार है आनंद मोईब एनरजी दत्ता त्रे आपटे जयंत गजेरा, ए आर सुबन्ना, तुला भटाचार्य, कवीता नायर, कंचन चंदर, मोती जरोटिया, शुषान्त गुहा, सुखविंदर सिह, सुब्बा घोश और शुकला सावंत एक बार फिर से नाम बता देती हूँ आनंद मोईब एनरजी, दत्ता त्रे आपटे, जयंत गजेरा, ए आर सुबन्ना, तुला भटाचार्य, कवीता नायर, कंचन चंदर, मोती जरोटिया, शुषान्त गुहा, सुखविंदर सिह, सुब्बा घोश और शुकला सावंत ये इंडियन प्रिट गिलिड के कराकार, नेक्स्ट कोर्शन है 557, हीनियान संपरदाय का सरवाधिक विक्सित शेलकृत चेति कहां है, तो हीनियान संपरदाय का सरवाधिक जो विक्सित शेलकृत चेति कहलाता है, वो है महाराष्ट्र में, और कहां है, तो ये है कारले, कारले, जो कि है महाराष्ट में ये हीनियान संप्रदाय, जो बोध धर्म का एक संप्रदाय है, हीनियान महानियान जो होते थे, तो हीनियान वो थे जो कि किसी मतलब मूर्ति कला और मूर्ति पूजा के विरोधी थे, और कारले में इनका सरवाधिक विक्सित शेलकत चेहती है, Q558 है सारनाथ पिलर का समय काल क्या है तो सारनाथ पिलर अगका भी पूछा जा इसकी हाइट कितनी है लंबाई कितनी है तो 7 फीट 7 फीट है इसकी लंबाई यानि कि 2.15 मीटर में पूछा जाता है तो मीटर में 2.15 और इसका टाइम जो है वर 250 इस वी पूर्स यहने कि तीसरी शताब्दी शताब्दी में अगर पूछाए तो तीसरी शताब्दी हो जाएगा और इस तरह सर दिया जाए तो 250 इसवीपूर इसका टाइम पीरिड है कोश्चन 559 है मुगल काल की कौन सी इमारत गुजरात की वास्तुकला से प्रभावित है तो मुगल काल की जो इमारत है जिसमें गुजरात की शेली में वास्तुकला के तत्तु देखने को मिलते हैं वह फतहपूर सीकरी का दीवाने खास। यहап किक दिवाने खास। दिवदे खास। यह उस था और इसे मतलब दिल्ली के जो लाल किला है उसके अंदर भी है। लेकिन यहाँ अलगले जगह पर है लेकिनी फतहापूर सीकरी का है। Q560 है, चंदेल शाषको द्वारा निर्मित चतुर्भुज मंदिर कहा है? चंदेल शाषको ने चतुर्भुज मंदिर का निर्मान करवाया था और ये मंदिर है खजुराहों में आंसर है, ओप्शन C और कई वर पूछा जाता है सबसे प्रसिद्य मंदिर एक्जाम में आता है कंदर या महादेव तो वो मंदिर भी खजुराओं में हैं खजुराओं है मद्यपरदेश में और चंदिल शाषकों ने यहाँ पर इन मंदिरों का निर्मान करवाया था कोशन है 561 रागी नी भेरवी चित्र किस शाषक के समय निर्मित हुआ तो रागी नी भेरवी पूछा जाता है कि शेली का चित्र है तो शेली आपको पता होना चाहिए यह बूंदी शेली का है बूंदी शेली का चित्र है यह और एक और राग दीपा कि यह भी बूंदी शेली का चित्र है और रागी नी भेरवी चित्र जो था उसे निर्मित किया कर था राव रतनसी के समय आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए राव रतनसी के समय रागी नी भेरवी चित्र बूंदी शेली में निर्मित हुआ था और राव रतनसी का जो शाषन का समय था 1607 से 1631 इसी बीच में ही चित्र जो राजिस्थान के उपशेली है बूंदी शेली उसमें निर्मित हुआ था राजा हिंदाल पाल इनका चित्र जो बनाता वो बनाता बसोहली शेली में पूशा जा किस शेली में बनाता तो ये चित्र बनाता बसोहली शेली में बसोहली भी बोलते बसोहली भी बोलते और ये चित्र जो है ये पंजाब संग्रहाले में है कहां है तो पंजाब म्यूजियम में ये चित्र संग रही थे और राजा हिंदाल पाल इनका शाशनकाल था 1673 से 1678 कफी कम समय इनका शाशनकाल था कोशन है 563 चित्रकार है कासपर डाविड फ्रीडरिश ये कहां के कलाकार है तो ये थे रोमानसवादी आपको बतादू रोमानसवादी कलाकार थे ये और ये थे जर्मनी के कासपर डाविड फ्रीडरिश ये रोमानसवादी जर्मन चित्रकार थे और इनका टाइम पीरिड था 1774 से 1840 और ये अपने कालपनिक प्रकरती चित्रों के लिए प्रसिद दे थे अगर कभी ऐसा आये कि कौन सा कलाकार अपने कालपनिक प्रकरती चित्रों के लिए प्रसिद दे था और ऑप्शन में हो ये फ्रीडरिश तो आप इसे टिक जरू करिएगा ये अपने जो प्रकरती चित बनाते थे कलपना से उसके लिए काफी प्रसीदे थे नेक्स्ट कोशन है किस कलाकार ने अपनी यथार्थवादी कला को जन्त तंतरवादी कला नाम से गोशिद किया था ये थे अपने यथार्थवादी चित्रकार लेकिन अपनी कला को कहा जन तंत्रवादी और ये थे कुर्बे आंसर जब गया है पर सी ऑप्शन और इन्होंने अपने जो चित्र बनाए उसमें इन्होंने उन चित्रों को फ्रांस के विविन प्रांतों, हॉललेंड, बेल्जियम, स्वीडिजरलेंड, जर्मनी में प्रदेशित किया था इस तरह के चित्र बनाकर और इनका टाइम पिरिड़ पूछा जाए तो 1819 से 1877 इनका समयकाल था नेक्स्ट कोश्चन है 565 निम्न में से कौन सर्वस्रेष्ट रोमांसवादी कलाकार कहलाता है तो सर्वस्रेष्ट रोमांसवादी कलाकार इसमें कहलाते हैं और जेन देलाकरा आंसर है ऑप्षिन डी सर्वस्रेष्ट की बात की गई है तो सर्वस्रेष्ट देलाकरा को जाता है सर्वस्रेष्ट रोमांसवादी कलाकार होने का श्रे ओजेन देलाकरा इनका पूरा नाम था टाइम पिरिट था इनका 1798 से 1863 मैं आपको समयकाल इसलिए बताती जाती हूं कि कभी आपको कलाकार को के टिकरिवाई लगाना हो सर्वस्रेष्ट मतलब समयकाल से सेंिरल जूनियर करम भी पूछा जातार है कंपसे कही वार और इस तरहे हो नेट में जरूर पूछ जाताया बहुत सारा तो आपको टाइमप्रिड मालूं होगा तो आपको मालूं चल जाएला क और से कलाकर नेक्स्ट कोशन है 566 शेड का शिकार करते जहाँगीर 21 कलाकार दौरा निर्मित चितर है तो शेयर का शिकार करते जहाँगीर ये बनाय था मुगल काल में जहांगीर के समय के चित्रकार थे मनोहर उन्होंने इस चित्र को निर्मेद किया था आंसर यहाँ पर आप्शन C मनोहर का बनाय हुआ चित्र है यह शेर का शिकार करते जहांगी और इस चित्र की एक प्रती जो है वो मॉस्को में और एक आक्सफोर्ड में है यह जाद रखी इसकी दो प्रतियां है शेर का शिकार करते जहांगी जिसमें से एक आक्सफोर्ड में है और एक मॉस्को के म्यूजियम में संग रही थे कॉशन है 567 बादामी गुफाओं के चित्रों को खोजने का श्रे किसे प्राप्त है तो बादामी गुफाओं का खोजने का श्रे जो जाता है वो जाता है स्टेला क्रेमरिश्ची को न कि चित्रों को और जो बादामी गुफा के मंदिर है वह चालुक्योदारा निर्मित किए गए थे और चार मंदिर है मतलब याद रखिए चालुक्योदारा निर्मित थे यह चार गुफा मंदिर है बादामी में जो है कन्नाटक में नेक्स्ट कॉशन है 568 ब्लू टोर्सो जिसे 1973 में बनाया गया और दप्लें1489 बनाया गया 20 कलाकार द्वार्ण निर्मित चित्र हैं, तो ब्लू टोर्सो और दप्लें ये दोनों रहें इस चित्र बनानेवाले कलाकार, है तैयम मैहताजी, यहां मैं आपको बता दू, बहुत सारे समकालीन भ्ःत्य कलाकारों पर आदोनी कलाकारों पर वीडियो में बना चुकी हुं जिनकी मुझे काफ़ी डिटेल में जनकर ही मिल पाई उनका डिटेल में वीडियो बनाकर प्रिश्ण उत्तर का वीडियो बनाया है लक्सी और जिनकी पुरी डिटेल नहीं मिल पाई है तो उनको फिर मैंने प्रिश्ण उत्तर के बाद हमसे काफ़ी जो चीजा शामिल हो सकती उनको शामिल किया है तो आप मेरे चेनल की ले अ प्लेयलिस्ट में संकार इन भारति एक कलाकार वारा फोल्डर जरूर चेक करे और कलाकार वार वार प्रिष्फेटर infl दोनुं ही रूने बनाये थे ब्लू टोर्सों बनाया था ओईल में और दपले बनाया था इन्होंने ओईल में और भी प्रसिद्द चित्रहन के दो आकरतियां महिशा सूर, मुमेन ओन डिक्षा, थ्री हट्स स्रडीज भी स्रीज बनाई थी इन्होंने नेक्स्ट कोशन है 569 जर्मीनेशन, तीन अकरतियां, मस्खरे और छपाक का माध्यम क्या है तो ये सारे ही जो है ये प्रिंट है और ये प्रिंट जो है वो तैयार किये गए थे विस्कोसिटी माध्यम में और बनाने वाले कलाकार है क्रिशन रेड़ी जी इन पर भी मैं कलायत्रा का और प्रिशनतों का वीडियो बना चुकी हूँ आप जरूर दिखिएगा ये उनके सारे बनाये हुए प्रिंट है जर्मीनेशन, तीन अकरतियां, मस्खरे, छपाक, प् प्रिंट है 570 सुजाता वाश टेक्निक का किस कलाकार दोराने में चित्र है तो सुजाता चित्र जो बनाया था ये बनाया था अवतार सीं पवार जी ने आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उन्होंने शानती निकेतन से पढ़ाई की और काफी प्रसिद मूर्तिकार कहोने के जो बनाया हुआ चित्र है सुजाता ये वाश टेक्निक में है और ये संग रही थे उत्तर प्रदेश राजी लगत कला अकादमी लखनो में पूछा जाए कहां तो लखनो राजी लगत कला अकादमी में चित्र संग रही थे कॉश्चन है 571 किस कलाकार की विचारों को फ्रेंच कलाशेत्र में कानुन की तरह लागू किया गया तो ये कलाकार थे जिया ओगस्तू दोमनिक अंग्र इनका पूरा नाम बताया है मैंने आपको ओप्शन सी अंग्र बोला जाता है शौर्ट में और पूरा नाम था जिया ओग्योस्त दोमनिक अंग्र और ये नवश्रास्त्रिवादी कलाकार थे अठारा सो एक मेने रॉम पुरस्कार भी प्रयाप्त हुआ था और इनका अगर समयकाल पूछा जाए तो 1780 से 1867 इनका टाइम पीरिट था और इनके जो विचार थे वो बहुत ये रेखा चित्रों के लिए काफी प्रसिदर है इनके जो रेखा चित्र वो तो उच्छी श्रेणी के थे और इनके जो विचार थे उसको फ्रेंच कलाश हैत्र में एक कानून की तरह समाना गया कोशन 572 है बाग गुफाओं की प्रतिलिपिया निम लखित में से किस कलाका ने नहीं बनाई है या नहीं है जाद रखिए कई बार पुछता जाता किस ने बनाई है और किस ने नहीं बनाई है तो देखिए बाग गुफाओं जो की मंद्रदेश में हैं इनकी किस किस ने बन बनाई हैं असिद कुमार जी ने भी बनाई हैं अवने इंद्रनाथ टेवगर जी ने नहीं बनाई है इस feeding होना चाहिए था सुरैंद्र नाथ जी नन्दलाल भोश जी असितकुमार इन लोगों ने इसकी प्रतिलिपियां बनाई हैं बाग गुफाएं जो पहली गुफा होती है उसका नाम ग्रय गुफा, सेकेंड का गुसाईं या पंच पांडव, थड़का, हाती खाना, चोती गुफा, रंग महल और पांच भी पाटशाला नेक्ट कोशन है, 573 कांटरा पत्रिका का प्रकाशन किस वर्ष हुआ? किस ने किया प्रकाशन? तो किया था सौमी नाथन जी ने? याद रखिए स्वामी नातन जी ने प्रकाशन किया इसका और कब किया तो किया था 1966 में और गुलाम महुमर शेख जी भी इसमें उन्होंने भी इसमें सहियो किया था और स्वामी नातन जी पर जल्द ही आपको वीडियो भी मिलेगा इनका हुआ था उन्नीस सो अठाइस में जन्म शिमला में और उन्नीस सो चोरानवे में दिल्ली में निकी मृत्ति हो गई थी और कंटा पत्रिका का उन्होंने प्रकाशिन किया था दिल्ली से कोशन है 574 कि इस कलाकार ने कहा मुझे देवता दिखाओ मैं उसके छित्र खीचूंगा तो यह बात कही थी कुर्वे ने आंसर हो जाएगा आप्शन बी जैसे अभी मैंने आपको बताया कुर्वे जो थे वो यथातवादी शेली के कलाकार थे और ने अपनी कला को जनतंत्र वादी कला का नाम दिया था और इनका टाइम प्रियोड था अठारा सो उन्नीस से अठारा सो सततर और उन्होंने कहा था मुझे देवता द प्रकाश्रित हुई थी उन्नीस सो नो में पुछा जाए कब उन्नीस सो नो में प्रकाश्रित हुई थी एक आरंद कुमार स्वामी जी द्वारा लिखी गई फुस्तक है यह और इनका टाइम प्रियोड पुछा जाए तो 1877 से जब भारत आजाद हुआ उस वरशिन की मृत् द्वारा लिखते हैं कोलॉंबो में इनका जन्म हुआ था 1903 में इन्होंने लंदन से भूगर विधा में डॉक्टरेट किया था और इन्होंने इंडियन क्राफ्टमन पुस्तक लिए काफी पुस्तक है लिखी है काफी प्रसीद पुस्तक है जल्द ही आंत कुमार स्वामी जीका में वीडियो बनाऊंगी और जो इस वीडियो को थोड़ा लेट देखेंगे उनको वीडियो भी मिल जाएगा दोस्तों यह थे 25 प्रिश्ण आप कमेंट करके बताएगा प्रिश्ण आपको कैसे लगे और अच्छे से पने पढ़ाई करते रही है और मेरे चैनल की प् से करोड़ा दिए कर दो और अबतागो ये वे दो